हेलो बच्चों, कैसे हैं आप सब? आशा करती हूँ कि आप स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे और अपनी पढ़ाई में व्यस्त होंगे। आपकी इसी पढ़ाई को आगे बढ़ाते हुए आज हम पढ़ने जा रहे हैं एक नया चैप्टर जिसका शीर्षक है अनुस्वार और चंद्रबिंदु। तो बच्चों, सबसे पहले देखते हैं अनुस्वार। अनुस्वार किसे कहते हैं? अंक की मात्रा से बनने वाले शब्दों को, जिसमें क्या लगती है? अंक की मात्रा लगती है, उसको हम क्या कहते हैं? अनुस्वार। तो बच्चों, आइए पाठ को शुरू करते हैं। आप लोग भी मेरे साथ साथ इन शब्दों को पढ़िएगा और इनको सीखने की कोशिश कीजिएगा। तो सबसे पहला शब्द है ह प्लस अंक की मात्रा प्लस स। तो बच्चों क्या बना? हंस। घ प्लस अंक की मात्रा प्लस टा। तो बच्चों क्या बना? घंटा। प प्लस त प्लस अंक की मात्रा प्लस ग। तो बच्चों क्या बना? पतंग। अ प्लस अंक की मात्रा प्लस गु प्लस र। तो बच्चों क्या बना? अंगूर। तो बच्चों, अभी आपने अंक की मात्रा से बनने वाले शब्दों को सीखा। अब हम इससे बनने वाले कुछ वाक्यों को भी देखते हैं और इनको सीखने की भी कोशिश करते हैं। तो आइए शुरू करते हैं, आप लोग भी मेरे साथ साथ पढ़िएगा। घंटा घर। यह है मंगल की घंटी, घंटा घर पर लगी है घंटी। समय बताती है यह घंटी, हर घंटे बजती है घंटी। टन टन करती नियमित घंटी, एक बजे एक बार बजती घंटी। समय बताती है यह घड़ी, हर घंटे बजती है घंटी। तो बच्चों, कैसा लगा आपको ये पाठ? आशा करती हूँ कि आपको बहुत अच्छा लगा होगा और आपने इसमें अंक की मात्रा से बनने वाले शब्दों को अच्छे से सीख लिया होगा। चंद्र बिंदु। तो बच्चों, चंद्र बिंदु कहाँ पे लगाया जाता है? चंद्र बिंदु वर्ण या अक्षर के ऊपर ऐसे और एक बिंदी के साथ लगाया जाता है, जैसे चांद के ऊपर एक बिंदी हो। तो बच्चों, आइए अब इस पाठ को शुरू करते हैं। तो आप लोग भी मेरे साथ साथ पढ़िएगा और इन शब्दों को समझने की कोशिश कीजिएगा। तो सबसे पहला शब्द है कु प्लस चंद्रबिंदी प्लस आ। तो बच्चों क्या बना? कुआं। पू प्लस चंद्रबिंदु प्लस छ। तो बच्चों क्या बना? पूछ। सु प्लस चंद्रबिंदी प्लस ड। तो बच्चों क्या बना? सूंड। अ प्लस चंद्रबिंदी प्लस गु प्लस ठी। तो बच्चों क्या बना? अंगूठी।
बड़ा ऊ प्लस चंद्रबिंदी प्लस ट तो बच्चों क्या बना? ऊँट। अ प्लस चंद्रबिंदी आ की मात्रा के ऊपर लगी है तो बच्चों क्या बना? प्लस ख, आंख। च प्लस आ की मात्रा के ऊपर चंद्रबिंदी प्लस द तो बच्चों क्या बना? चाँद। ब प्लस आ की मात्रा के ऊपर चंद्रबिंदी प्लस सु प्लस री तो बच्चों क्या बना? बांसुरी। तो बच्चों, आपने कुछ शब्दों को सीखा और इसके साथ ही कुछ शब्द और दिए गए हैं। तो उसमें क्या है कि दो अक्षर वाले शब्द हैं जो चंद्रबिंदी से मिलकर बने हैं। इसके अलावा तीन अक्षरों के शब्द हैं, इसके अलावा चार अक्षरों के शब्द हैं जिनमें चंद्रबिंदी लगाई गई है। तो आइए पढ़ते हैं और समझते हैं। तो सबसे पहले है बूंद, मुह, मूछ, हूँ, सूंड। अब देखिए अगला है बाघ, दांत, कांच, टांग, पांच। अगला है बच्चों हंसना, लहंगा, चिड़िया, घूंघट, चूड़ियां। अगले शब्द हैं बच्चों वहाँ, यहाँ, बायां, चाटा, दायां। और चार अक्षर से बनने वाले हैं बच्चों पहेलियाँ, कहानियाँ, लड़कियाँ, झाड़ियाँ, सहेलियाँ। तो बच्चों आपको पाठ अच्छे से समझ में आ गया होगा और आपने चंद्रबिंदी से बनने वाले शब्दों को अच्छे से सीखा होगा और चंद्रबिंदी का प्रयोग कैसे किया जाता है, कहाँ पर किया जाता है, इसको भी आपने अच्छे से सीख लिया होगा। तो बच्चों ऐसे ही पढ़ते रहिए, आगे बढ़ते रहिए और हाँ, इसका बार-बार अभ्यास जरूर कीजिए।